बचपन में चंदा मामा की कहानियां शायद ही किसी ने न सुनी हो। चंदा मामा दूर के, चंदा मामा की बारात और ऐसी न जाने कितनी ही बाल कविताएं हैं जिनमें चांद का जिक्र बच्चों के मामा के तौर पर किया जाता है। अक्सर गर्मियों की रात में छत पर लेटे हुए हम अपनी दादी, नानी और माँ से चंदा मामा की कहानियां और लोरियां सुनते हैं। लेकिन आपने कभी ये सोचा है कि आखिर चांद को चाचा, ताऊ या कुछ और क्यों नहीं कहा जाता है, मामा ही क्यों कहा जाता है? और केवल कहने की बात नहीं है, चंदा मामा बच्चों को इतने प्यारे होते हैं कि कितनी भी जिद हो, वो रो रहे हों, बस छत पे ले जाके माँ उनसे ये कहती है कि देखो चंदा मामा तुम्हें देख रहे हैं, तो वो चुप हो जाते हैं, चांद को निहारने लगते हैं जैसे कोई उनका अपना उन्हें देखकर हाथ हिला रहा हो। चांद को लेकर इतनी आत्मीयता और अपनापन क्यों है और चांद को मामा ही क्यों कहते हैं, आइए जानते हैं। बता दें कि चांद को मामा कहने के पीछे धार्मिक, पौराणिक और जियोग्राफिक कारण है। चांद को माँ लक्ष्मी का भाई माना जाता है। चूंकि हम सभी माँ लक्ष्मी को माता समान मानते हैं, ऐसे में हमारे रिश्ते के लिहाज से देखें तो चांद के साथ रिश्ता मामा वाला हो जाता है। यही कारण है कि चंदा को मामा कहा जाता है। यहाँ तक कि इसके भौगोलिक कारण की बात करें तो धरती का एकमात्र उपग्रह होने के कारण ये धरती के चारों ओर चक्कर लगाता है। पृथ्वी और चांद का रिश्ता भी भाई बहन वाला ही है। जैसे भाई बहन एक दूसरे के साथ खेलते रहते हैं, भाई अपनी बहन के आगे पीछे उछल कूद करता है, ठीक उसी प्रकार चांद भी पृथ्वी का चक्कर लगाता है। हम लोग धरती को भी माँ कहते हैं और इसी संबंध के कारण हमारा चांद के साथ मामा वाला रिश्ता बन जाता है और हम बचपन से ही चांद को चंदा मामा कहकर पुकारते हैं।